लो गाइस तो वेलकम टू माई खुफएडेक चैनल तो दोस्तो आज हम लोग देखने वाले फ्री फायर का अकाउंट आप लोग अपने मोबाइल नंबर से किस तरह से कनेक कर सकते हो जब भी दोस्तो आपको यहाँ पर पासवर्ड भूल जाते हो तो आपको यूजर नेम यहाँ पर आप लोग देखने में फेस्बुक से कनेक कर रहा हूँ जब भी हम लोग यहाँ पर लॉग इन करते हैं हमारा फ्री फायर तो फेस्बुक का आड़ी यहाँ पर लॉग इन होता है यहाँ फिर लॉग नहीं होने के बाद यह हमें इस तरह से पूस्ता है तो क्या क करेंगे दोस्तों कौरनर पर आपको three line दीखाई देंगा तो simple आप लोग इसके उपर क्लिक करेंगे three line के उपर निचे स्क्रोल करेंगे और देखे setting और प्रावेसी का option यहाप दिखाई दे रहा है तो simple आपको क्या करना है setting and privacy के उपर click करना है और setting के उपर click करके ले लेना है उसके निचे option है दोस्तों इस space पे आने के बाद आपको यहाँ पर personal and account information का एक option यहाँ पर दिखाई देता है simple आपको क्या करना है personal and account information के अंदर चले जाना है जैसे ही दोस्तों यहाँ पर रहेंगे आपको यहाँ पर contact information का एक option यहाँ पर show हो जाएंगा तो आपको क्या करना है contact information के अंदर चले जाना है यहाँ पर अगर दोस्तों आपका mobile number यहाँ पर Facebook से add यह फिर आपका एड़ नहीं है तो आपको क्या करना है सिंपल आपको क्या करना है एड यूर फोन के उपर यहाँ पर क्लिक करके ले लेना है आप लोग जाके फेस्बुक पर चेक कर लिजे आपका मॉबाइल नमबर यहाँ पर कोई एड है तो उसे रिम्यूव कर देना अगर आप लोग चाहते हैं कि वो फ्री फायर से कनेक्ट हो है तो जो आप लोग मॉबाइल नमबर चाहते हैं वहीं यहाँ पर एड कर लेना तो सिंपल दोस्तों आभी क्या करना है यहाँ पर एड फोन यूर नमबर पर क्लिक करना है जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना मॉबाइल नमबर इंटर करके ले लेना आपका mobile number यहाँ पर add हो चुका है अभी दोस्तो बस इतना ही आपको काम करना है अब जब भी आप लोग दोस्तो यहाँ पर अगर अपना free fire अपना login करना चाहते हो तो आप लोग facebook open करके ले लेना facebook open करने के लिए अभी आपको username डालने की जरूरत नहीं है simple आपको यहाँ पर अपना mobile number इन्टर करना है और mobile number इन्टर करने के बाद एक बार दोस्तो आपको यहाँ पर password इंटर कर लेना अगर password नहीं पता है तो forget password करके आख क्योंकि आपने यहाँ पर mobile number add कि आए तो दोस्तो उस mobile number के ओपर OTP आएंगा और आपका password यहाँ पर आप लोग new password जनरेट कर सकते हो तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं यह mobile number यहाँ पर confirmation करने के लिए यहाँ पर code मंग रहा है तो मेरे दुसरे mobile के उपर यहाँ पर code लगा हुआ है चलिए दोस्तों तो आप लोग समझ गए होंगे कि आपका free fire आपका mobile नमबर किस तरह से यहाँ पर free fire पर add कर सकते चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक टूडियो में जब तक के लिए बाबाई